करनाटक के उत्तरी भाग में एक रिशी हुआ करते थे जिने आज वीर शैव समुदाय के आधार स्तंभों में से एक माना जाता है उनका नाम अल्लमा प्रभू था एक योगी अल्लमा की तलाश में आएं क्योंकि उन्होंने अल्लमा के बहुत चर्चे सुने थे वो उनके साथ मुकाबला करना चाहते थे ये योगी जो उनसे मिलने आएं उनके उम्र लगभग दो सौ साल थी बहुत जबर्दस्थ योग का अभ्यास करके शरीर के तत्वों पर महारत हासल करते हुए उन्होंने अपने शरीर को इतना मजबूत बना लिया था कि उन्होंने उम्र को मात दे दी और इस बात का उन्हें बहुत गर्व था जिन लोगों को वो जानते थे वो सभी मर चुके थे लेकिन वो जीवित थे और एक जवान आदमी की तरह मजबूत थे उनका शरीर चटान की तरह था तो वो अल्लमा के पास आए वो एक नदी के किनारे पर मिले और उन्होंने अल्लमा से कहा देखो मैं ही असली योगी हूँ अगर तुम मेरी परीक्षा लेना जाते हो तो अपनी तलवार लेकर मेरे सिर पर मारो और देखो क्या होता है अल्लमा ने कहा ठीक है और अपनी तलवार ली और उनके सिर पर दे मारी तलवार ऐसे वापस उचली जैसे किसी चटान से टकराई हो तो योगी ने कहा, यही मेरी ताकत है, कोई तलवार मेरे शरीर को काट नहीं सकती, मैं वास्तव में अमर हूँ फिर उसने पूछा, तुम क्या गर सकते हो, अल्लमा हसे और बोले, आप भी अपनी तलवार से वार करो योगी को संकोच हुआ, क्योंकि अल्लमा चटान की तरह मजबूत नहीं दिख रहे थे, वो सामान ने दिख रहे थे, अल्लमा बोले, तलवार उठाओ, घबराओ मत तो उन्होंने तलवार उठाई, और पूरी ताकत से उनके सिर पर वार किया तलवार उनके शरीर से सीधे ऐसे निकल गई, जैसे हवा से होकर गुजरी हो योगी का वार जमीन से टकराया, और योगी संतुलंख होकर नीचे गिर गया उसमें पूछा ये क्या है? उन्होंने कहा ये, ये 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 वो नहीं है, ये शिव है ये ये नहीं है और वो भी नहीं है अगर ये ये हो या फिर वो हो तो इसमें कुछ गुण होंगे ना तो ये ये है और ना ही ये वो है, ये शिव है, ये वो है, जो है ही नहीं